Welcome to my channel Shikha's kitchen channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दांत, खाज, खुजली, Fungal Infection को दूर करने का बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ दोस्तों। यदि वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही साथ मेरे चैनल Shikha's Kitchen को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो दोस्तों, इस Fungal Infection को दूर करने की जो ये नेचुरल रेमेडी है, इसके लिए सबसे पहले आपको लेना है कपूर। कपूर आपको किसी भी ग्रोसरी शॉप में, किराना दुकान में बहुत आसानी से मिल जाएगा। ये वही कपूर है दोस्तों जिसका हम लोग पूजा में इस्तेमाल करते हैं। तो इस तरह से छोटी डिब्बी भी आती है कपूर की, थोड़ी बड़ी डिब्बी भी आती है। जो भी चाहें आप वो वाला बॉक्स ले सकते हैं। जो छोटा वाला पैक है ना दोस्तों, ये बीस रुपये का है और जो बड़ा वाला पैक है ये करीब करीब फोर्टी रुपीज़ का है। और इससे छोटा वाला भी है दोस्तों, आप देख सकते हैं ये पंद्रह रुपए का। पाउच में भी कपूर आता है, तो मेरे इस रेमेडी को ट्राई करने के लिए एक छोटा कपूर का पाउच या डब्बी जरूर खरीद कर लाएं दोस्तों। ये देखिए, ये पाउच में भी कपूर आता है, परंतु जब भी कपूर जो बच जाए उसे रखें तो किसी भी एयर टाइट डब्बे में रखें। अगर पाउच में लेते हैं ना दोस्तों तो डब्बे के अंदर टाइट ढक्कन लगा कर रखें, नहीं तो कपूर बहुत जल्दी उड़ जाता है। हवा के संपर्क में आने से कपूर उड़ जाता है और कपूर ख़त्म हो जाता है। आपको लगेगा अरे कपूर तो बिल्कुल ख़त्म हो गया डिब्बी में से, इसलिए एयर टाइट बॉक्स में रखें तो ज़्यादा बेस्ट है। इस तरह से छोटे-छोटे स्क्वायर पीस में भी आता है, छोटी-छोटी गोलियों के टैबलेट में भी आता है। किसी भी तरह का ले सकते हैं। देसी कपूर मिल जाए तब तो बहुत अच्छा है दोस्तों। एक कपूर और आता है जो कि सिर्फ आयुर्वेदिक स्टोर में मिलता है, जिसे हम कहते हैं भीमसेनी कपूर। बहुत अच्छा है दोस्तों। कपूर तो बहुत सारी आयुर्वेदिक दवाइयों में इस्तेमाल किया जाता है और ख़ासकर चर्म रोगों के लिए तो बहुत ही बेस्ट है। तो यहाँ पर मैंने जो कपूर लिया है दोस्तों, आप ऐसे हाथों से दबाएंगे ना, उंगलियों से कपूर के गोले को दबाएंगे ना, तो कपूर तुरंत ही पाउडर फॉर्म में आ जाता है, एकदम पाउडरी हो जाता है। किसी भी भारी या चम्मच से भी दबाएंगे तो भी ये पाउडर बन जाएगा। एक चम्मच कपूर का पाउडर लेना है। कपूर क्या है दोस्तों? कपूर में एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टी होती है, चर्म रोगों को दूर करने की शक्ति होती है। त्वचा में यदि कोई भी फोड़े, फुंसी, पस, मवाद ऐसी परेशानी होती है तो उसे दूर करता है। और दांत, खाज, खुजली को दूर करने के लिए कपूर बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है। इसीलिए तो दोस्तों इसका आयुर्वेदिक महत्व है। और ये जो नेचुरल रेमेडी है दोस्तों, एक औषधि से कम नहीं है। सभी औषधि जो चीज़ें हैं वही मैं इसमें इस्तेमाल कर रही हूँ। तो कपूर की तो बहुत ज़्यादा मेडिसिनल प्रॉपर्टी है। दूसरा जो पौधा यहाँ यूज़ कर रही हूँ, दूसरा जो मेडिसिनल प्लांट मैं यहाँ पर इस्तेमाल कर रही हूँ वह है तुलसी की पत्तियाँ। तुलसी जो कि कई बीमारियों को दूर करती है, सर्दी, खांसी, बदन दर्द, बुखार से राहत दिलाती है। इसके साथ ही साथ दोस्तों तुलसी जो होती क्या होती है, एंटीसेप्टिक होती है दोस्तों, कई बीमारियों से हमें बचाती, खासकर त्वचा के रोगों से भी बचाने का काम करती तुलसी। जिन्हें बहुत ज़्यादा पिंपल्स होते हैं ना दोस्तों, तुलसी की पत्तियों को पीस कर यदि आप अपने पिंपल्स में मुहासों पर लगाएंगे तो मुहासे तुरंत ही दब जाते हैं। बिल्कुल नेचुरल है दोस्तों। तो यहाँ पर मैंने तुलसी की पंद्रह बीस पत्तियाँ ले ली हैं और साथ ही साथ दोस्तों इसे थोड़ा सा पहले पानी से धो लें, क्योंकि क्या होता है पेड़ में लगी हुई थी, थोड़ी सी डस्ट लग ही जाती है। वैसे भी जिसे दांत खाज खुजली है दोस्तों, उन्हें तो बहुत ज़्यादा सफाई का ध्यान रखना है। सफाई का ध्यान तो हम सबको रखना है, परंतु एक बार जब स्किन डिसीज़ हो जाती है ना दोस्तों, तो कंट्रोल करना कठिन हो जाता है यदि आप सफाई का ध्यान नहीं रखेंगे तो। बहुत अच्छी तरह से नहाएं। दांत खाज खुजली का कारण है उस जगह पर होता है जहाँ पर बहुत ज़्यादा पसीना आता है, जो जगह बहुत ज़्यादा चिपचिपी होती है, जिसमें रोशनी कम आती है या फिर बहुत ज़्यादा हम सफाई का ध्यान नहीं रखते, उस जगह पर होता है। तुलसी की पत्तियां एंटीसेप्टिक होती हैं, एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टी होती है, त्वचा से संबंधित कई रोगों को दूर करती हैं तुलसी की पत्तियां। छोटे मोटे फोड़े फुंसी तो ऐसे ही ठीक होते हैं दोस्तों, तभी तो इतना औषधीय पौधा है ये, इसका इतना ज़्यादा औषधि महत्व है। आयुर्वेद में तो तुलसी से ही, तुलसी की मंजरी, तुलसी की पत्ती, तुलसी के पौधे की जड़ों से कई दवाइयाँ बनाई जाती हैं। तो तुलसी की पत्तियों को धोने के बाद मैंने इसमें डाल लिया और खूब अच्छी तरह से इसे पीस लेना है। जैसे आप लोग थोड़ा पेस्ट सा बना लें, आप चाहें तो ग्राइंडिंग जार में भी पीस सकते हैं, परंतु पत्तियां कम थी इसलिए मैंने इसी तरह से कूट लिया है। मोटी मोटी भी कूटेंगी ना दोस्तों तो चल जाएगा, क्योंकि हमें तो चाहिए तुलसी का रस। तुलसी की पत्तियों को कूटने से इसका जो नेचुरल ऑयल है, जो रस है दोस्तों, वह हमें चाहिए, जो कि हमारे Fungal Infection को बिल्कुल ही दूर कर देगा। इसके अलावा दोस्तों आप जब भी ये Fungal Infection हो ट्रीटमेंट करें तो थोड़े खट्टी चीज़ों से परहेज करें। खट्टा खाना जैसे खट्टी इमली, खट्टा दही, नींबू, गोलगप्पे का पानी, ये सब चीज़ों से थोड़ा सा परहेज कर लें तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। और इसे लगाने के बाद कोशिश करें साबुन ना लगाएं, साबुन का इस्तेमाल ना करें। तो जब भी आपको लगाना उस जगह को बिल्कुल साफ़ कर लें, गर्म पानी से धो लें और इसके अलावा सूखा पोंछ लें। तो यहाँ पर आपको लेना लेमन जूस। दोस्तों लेमन जूस भी नेचुरल रहता है और ख़ासकर त्वचा के रोगों को दूर करता है। ये ना सोचे कि अरे हमें बहुत जलन होगी, कुछ बूंदें ज़रूर डालें दोस्तों। Fungal Infection को दूर करने के लिए लेमन जूस बहुत अच्छा होता है। तो तुलसी की पत्तियों को कूट लिया है, कपूर का यहाँ पर मैंने पाउडर बना लिया है और नींबू के रस की कुछ बूंदें अब आपको लेना है। कोशिश करें इस रेमेडी को आप रात के समय लगाएं तो क्या रहेगा दोस्तों, रात भर यह लगी रहेगी तो आपको इसका अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और इसके बाद दोस्तों सुबह उठकर आप हल्के गर्म पानी से उस जगह को साफ कर सकते हैं। चाहे तो दिन में नहाने के बाद भी आप इसे लगा सकते हैं, ऐसा नहीं है कि केवल रात को लगाएं। ज़्यादा से ज़्यादा देर आपके शरीर में लगा रहेगा तो ही आपको इसका जल्दी से जल्दी फ़ायदा मिलेगा।
तुलसी की पत्तियों, तुलसी के रस को डाल दिया है, एक चम्मच कपूर का पाउडर डाला है, नींबू के रस की कुछ बूंदें मैं इसमें मिक्स कर रही हूँ धीरे धीरे, ये देखिए। और बस अच्छे से इसे मिक्स करें और इस पेस्ट को आपको अपने उस जगह पर लगाना है जहाँ पर दांत, खाज, खुजली है, त्वचा से संबंधित कोई भी रोग है। आप देखेंगे एक बार के इस्तेमाल से ही आपकी जलन बिल्कुल शांत होगी, कम होगी, आपको आराम मिलेगा। और Fungal Infection को ख़त्म करना बहुत ज़रूरी है, जड़ से ख़त्म करना बहुत ज़रूरी है। बाज़ार से तो आप लोग तरह तरह की क्रीम लाते हैं, ट्यूब लाते हैं दोस्तों, परंतु उससे क्या होता है, उस समय तो ठीक हो जाता है परंतु वापस हो जाता है। आप चाहें तो इसे थोड़ा ज़्यादा बनाकर भी रख लें ताकि दो तीन दिन चल जाए, रोज़ रोज़ बनाना ना पड़े। तुलसी की पत्तियों का रस, कपूर और कुछ बूंदे नींबू के रस की लेना है। मैंने पाँच से छः बूंदे नींबू के रस की ली है। एलोवेरा, एलोवेरा, धृत कुमारी, आपको पता है दोस्तों धृत कुमारी तो प्रकृति का एक वरदान है दोस्तों, हमारे बालों के लिए, हमारे स्किन के लिए, हमारे अच्छे स्वास्थ्य के लिए एलोवेरा एक औषधि से कम नहीं है। चर्म रोग को तुरंत ही दूर करता है दोस्तों एलोवेरा। राजस्थान तरफ तो लोग, लोग इसकी सब्जी बनाकर भी खाते हैं दोस्तों। और वैसे एलोवेरा दो तरह का आता है, एक जंगली एलोवेरा आता है दोस्तों, एक देसी एलोवेरा आता है। यहाँ पर मैंने देसी एलोवेरा लिया है। कई बार हम जंगली एलो, एलोवेरा ले लेते हैं ना दोस्तों, तो बहुत ज़्यादा हमें खुजली होती है। जैसे हम लोग बालों में लगाते हैं, बालों का झड़ना कम होता है। चेहरे पर इस पेस्ट की मालिश करें, जेल की, आपके चेहरे में जो चमक आएगी ना दोस्तों, देखते ही बनेगी। चर्म रोग को, दांत खाज खुजली को दूर करने के लिए आपको यहाँ पर लेना है दोस्तों एक चम्मच एलोवेरा का जेल। कोशिश करें कि नेचुरल पत्ती से निकला हुआ जेल लें। मार्केट में भी तरह तरह के एलोवेरा जेल के आते हैं, बहुत सारे आते हैं, पैकेट आते हैं, बॉक्स आते हैं, बॉटल में आता है, ट्यूब में आता है, आप ले सकते हैं। परंतु मैं हमेशा बोलूँगी नेचुरल चीज़ों का ही प्रयोग करें यदि जल्दी से जल्दी किसी चीज़ को ठीक करना है, क्योंकि इसमें कोई केमिकल नहीं है। बाज़ार वाले जेल में हो सकता है थोड़ा बहुत केमिकल हो प्रिजर्व करने के लिए। अब देखिए कैसे लगाना, सभी चीज़ों को मैंने मिक्स कर दिया बहुत अच्छी तरह से। आप चाहें तो तुलसी को और बारीक पीस सकते हैं, यहाँ पर मैंने थोड़ा सा मोटा मोटा पीसा है। और बस जिस जगह पर आपको ये इन्फेक्शन है दोस्तों, खूब अच्छी तरह से लगाएं, हल्के हाथों से मसाज करते हुए लगाना है ताकि तुलसी का रस, एलोवेरा का जेल, एलोवेरा का जो पोषक तत्व है, न्यूट्रिएंट्स हैं, विटामिन ई है, ये सब हमारे स्किन में अंदर तक के जा सकें। कपूर है, कपूर एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टी होती है जो कि चर्म रोग को तेजी से दूर करता है और आपको इसका बेस्ट रिजल्ट मिल सके। रात भर रखें। और इसके अलावा दोस्तों नहाने का, सफाई का बहुत ध्यान रखें। हो सके तो कभी-कभी सप्ताह में दो या चार बार भी आप कड़वे नीम की पत्तियों को पानी में उबाल कर छान कर उस पानी से ज़रूर नहाएं। अपने Fungal Infection वाले उस हिस्से को कड़वे नीम के पानी से ज़रूर धोएं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक ज़रूर करें, इन्फॉर्मेशन के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, कमेंट ज़रूर करिएगा दोस्तों कि ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी और ये वीडियो आप लोगों।